दोस्तों, क्या आप भी अपने फ़ोन को DSLR बनाना चाहते हो जिससे कि आपके फ़ोन के फ़ोटो भी DSLR जैसे ही आए, जिससे कि आप DSLR जैसी ही फ़ोटो आपको क्लिक करके दे। तो दोस्तों, आपको कुछ सेटिंग करनी है जिससे आपका फ़ोन जो है वो DSLR बन जाएगा, आपकी जो फ़ोटो है वो DSLR जैसी ही आएगी। तो आपको अपने फ़ोन को DSLR बनाने के लिए कुछ ऐसे हिडन फीचर बताऊंगा जो आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पर अप्लाई करने हैं। जो आपका फ़ोन है वो DSLR जैसी ही आपको फ़ोटो खींच कर देगा। तो सबसे पहले आपको पहली सेटिंग करने के लिए आपको अपने कैमरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर ऊपर सेटिंग का आइकन दिया गया, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको दोस्तों, पिक्चर साइज, तो इस पर क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पर 4.3 और 13 वाला फ्रेम मेरा सेलेक्ट है, आपको यही फ्रेम सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर पहली सेटिंग कर लिया। क्या होगा, यहाँ से इस सेटिंग को करने के बाद जो हमारे फोटो है वो फटेगा नहीं। हम जूम करते हैं तो फोटो हमारा फट जाता है, तो यहाँ पर इस सेटिंग को करने से हमारा जो फोटो है वो फटेगा नहीं। अब हमको दूसरी सेटिंग यहाँ पर अप्लाई करनी है, तो उसके लिए हमको बैक करना है। तो दोस्तों बैक आने के बाद यहाँ पर आपको दूसरी सेटिंग करनी है जिससे आपके फ़ोन का जो फोटो है वो DSLR जैसा आएगा। तो उसके लिए आपको ऊपर HD का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन और खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ पर इस पर चलिए क्लिक करते हैं और यहाँ पर HDRA इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना है। तो दोस्तों हमने दो सेटिंग यहाँ पर कर ली है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको अब अपने फ़ोन को DSLR जैसा बनाने के लिए हमको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी जिससे हमारे फ़ोन की जो फ़ोटो है वो DSLR के जैसे आएगी। तो उसके लिए आपको यहाँ पर बैक कर लेना है। दोस्तों अब हमने अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पर कैमरे के अंदर दो सेटिंग कर लिया। अब हमको यहाँ पर एक छोटे से एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिससे हमारे फ़ोन की जो फ़ोटो है DSLR जैसी ही आएगी। उस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों पहले इसको देख लो कि कैसे ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर DSLR की तरह काम करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए हम उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग अप्लाई करनी है। तो यहाँ पर नीचे देख सकते हो एक सेटिंग का आइकन है, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर कैमरा सोल्यूशन इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है 920 गुणा एक हज़ार अस्सी, इसको ही सेलेक्ट करना है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको पहली सेटिंग आपने यहाँ से कर ली है। अब आपको यहाँ से इसको बैक कर लेना है। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को और मिलेगा दोस्तों, फोटो सेटिंग, तो इस पर क्लिक करना। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर देखने को मिलेगा इमेज क्वालिटी, पर क्लिक करना है। तो इमेज क्वालिटी में आने के बाद अगर आपका यहाँ पर 15 है या 14 है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है 19। दोस्तों 19% यहाँ पर सेलेक्ट करके और ओके कर देना है। इसको सेलेक्ट करने से क्या होगा, जो हमारी इमेज की क्वालिटी है वो यहाँ पर इम्प्रूव होगी और हमारे जो फ़ोन की फ़ोटो है वो यहाँ पर DSLR के जैसे ही देखने को मिलेगी। तो इसके बाद फिर आपको यहाँ पर बैक कर लेना है। बैक करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा HD camera, HD camera वाले ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर देना है। तो दोस्तों वीडियो देखते देखते वीडियो को लाइक भी करते रहा करो और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो, जिससे कि दोस्तों हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और दोस्तों अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे मैं भी अपने फ़ोन के camere को DSLR जैसा बना सकें। फिर आपको आगे क्या करना है, HD camera वाले ऑप्शन को इनेबल करने के आपके फ़ोन की जो फोटो है वो यहाँ पर DSLR के जैसे ही आपको नजर आए। हमने यहाँ पर तीन सेटिंग कर ली है। अब दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन से फोटो को क्लिक करोगे तो दोस्तों फोटो बिल्कुल ऐसा आएगा जैसा DSLR से आपने क्लिक किया हो।